सक्सेस स्टोरी से हमारे जिवन में बहुत-बड़ा परिवर्तन आता है दोस्तों, जिवन में आगे बढ़ते रहने के लिए आपको मोटिवेट रहना बहुत आवस्य है जिस प्रकार से आपको जलते रहने के लिए कोइले की जरूरत पढ़ती है ठीक उसी प्रकार जीवन में शबन और आगे बढ़ते रहने के लिए मोटिवेशन होना चाहिए जब आप किसी दूसरे जैसा बनने की कोशिस करते हैं तो आप हमेशा दूसरे अस्थान पर रहते हैं इसलिए भीड का हिस्सा ना बने क्योंकि इंजन को कोई नहीं खीशता वा खुद अपने उर्जा से चलता है लेकिन डिबो को चलने के लिए इंजन की जरूरत पड़ती है मेनत हमेशा रंग लाती है लेकिन आपको विस्वास होना चाहिए मैं किसी काम को कर सकता हूँ इसलिए उस रहसी को जानने की कोशिश किजे जो आपको सफलता का रास्ता दिखाए नदी सब निकलती है तो उसका कोई नक्सा पास नहीं होता कि सागर कहा है नदी बिना नक्से के सागर तक पहुँच जाती है क्योंकि वह निरंतर आगे बढ़ती रहती है इसलिए आपको भी सफलता पहुचने के लिए या सफलता तक पहुचने के लिए नदी की तरफ निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए अगर आप भी न रुके निरंतर बढ़ते रहते हैं तो सफलता आपको मिलनी ही है जिन्दगी में जीत और हार तो हमारी सोच बनाती है जो मान लेता है वो हार जाता है जो ठान लेता है वो जीत जाता है सिखर पर पहुचने के लिए कोई साटकट नहीं होता उचाई पर पहुचने के रास्ता तेज और आशा नहीं होता और अच्छी बाते जल्दी नहीं सिखी जाती यानि तेज गती से कोई काम नहीं होता क्योंकि सफलता सही समय और शही तिसा में मिलती है वैसे भी हर चीज के लिए समय निर्धारित है इसलिए शमय के साथ चलो यदि रखतार से आगे बढ़ोगे तो वक्त से आके निकल जाओगे